Hi guys, welcome to exam hunter. So दोस्तों, अब से हम लोग क्या करेंगे कि जो Current Affairs के जो मुद्दे हैं उसको इसमें डिस्कस करेंगे, और डिस्कस करेंगे कैसे, जिस तरह से हम मेंस लिखते हैं, ठीक है, राइट। तो जो हम डिस्कस करने जा रहे हैं that is fortification of rice, मतलब चावल के अंदर हम कैसे चावल को हम फोर्टिफाई करते हैं उसके बारे में पढ़ने जा रहे हैं। ये हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में होगा, इसके वर्ड्स जो होंगे वो अंग्रेजी में होंगे, ठीक है। लेकिन अगर हिंदी में आप चाहते हैं और अंग्रेजी दोनों में चाहते हैं तो टेलीग्राम का लिंक जो डिस्क्रिप्शन में है उसको ज्वाइन करें, वहां पर आपको, अ, नोट्स अवेलेबल करा दिया जाएगा, ठीक है। तो और साथ ही साथ अगर, अ, पीटी का टेस्ट देना चाहते हैं और डेली आंसर राइटिंग करना चाहते हैं तभी भी आप टेलीग्राम पर जुड़ सकते हैं, वहां पर चल रहा है, वहां पर आप दे सकते हैं। कुछ टर्म्स एंड कंडीशन होगा जो फॉलो करने होंगे आपको। ओके तो गाइज, तो आते हैं हम लोग <coughs> मुद्दे पर। मुद्दा क्या है कि प्रधानमंत्री Narendra Modi announcement on fortification of rice. 15 अगस्त को लाल किले से प्रधानमंत्री ने, अब न्यूज देखो क्या है, पहले <coughs> न्यूज देखो क्या है। 15 अगस्त को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने लाल किला से अनाउंस किया कि 2024 तक जितने भी चावल जो हैं, जो चावल हैं जो बांटे जाते हैं गरीबों को पीडीएस के थ्रू, पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन के थ्रू, राशन, राशन शॉप है वहां पर, मिड डे मील के थ्रू, बहुत सारे जितने भी और अदर स्कीम के थ्रू, जिसके थ्रू हम लोग क्या करते हैं चावल को बांटते हैं, जो गवर्नमेंट चावल को बांट-, बांटती है, सारे को हम फोर्टिफाइड करेंगे। अब ये फोर्टिफाइड क्या है इसके बारे में हम समझेंगे। तो न्यूज क्लियर हो गया, ये 2024 याद रखिएगा, ये पीटी पर्पस के लिए प्रीलिम्स जो आने वाला है उस पर्पस के लिए काफी इंपॉर्टेंट है, ये आपसे पूछ देगा। तो 2024 तक जितने भी चावल है ना सबको <coughs> सबको हम क्या कर देंगे, फोर्टिफाइड कर देंगे, राइट। अब देखो, अब इसमें हम क्या-क्या देखेंगे, इस जो टॉपिक है उसमें क्या-क्या देखेंगे। सबसे पहले देखेंगे फोर्टिफिकेशन होता क्या है, ठीक है। सेकंड देखेंगे इसको कैसे करते हैं। थर्ड देखेंगे इसको करने की जरूरत क्या है। फोर्थ देखेंगे इसका क्या फायदे हैं, क्या नुकसान है, गवर्नमेंट का क्या प्लान है, आगे का निष्कर्ष क्या हो सकता है। मतलब क्या है कि एक तरह से हम मेंस आंसर राइटिंग के थ्रू हम Current Affairs को पढ़ रहे हैं, राइट। तो अब देखो, अब सबसे पहले देखो फोर्टिफिकेशन क्या है। अब आराम से नॉर्मल भाषा में समझो कि अगर सपोज करो कि कोई फूड है, कोई खाद है, जैसे सपोज करो चावल है, तो इसमें क्या होता है, बहुत सारे न्यूट्रिएंट्स होते हैं, जैसे आयरन हो गया, विटामिन हो गया, मिनरल्स हो गया, बहुत सारे न्यूट्रिएंट्स होते हैं। लेकिन कुछ कंडीशन वजह से, कुछ कारणों की वजह से अभी जो हमारे जो खाद उपज रहे हैं ना, उसमें न्यूट्रिएंट्स की कमी हो जा रही है, ठीक है ना। हो सकता है कि फर्टाइल <coughs> लैंड जो है, सॉइल्स नहीं हो, बहुत सारे कारण हो सकते हैं। तो इस जो खाद है, इस जो चावल है जिसमें न्यूट्रिएंट्स की कमी है, तो हम लोग क्या करते हैं, इसको इसमें न्यूट्रिएंट्स मिला देते हैं। मतलब सपोज करो कि एक चावल है, चावल है, बहुत सारे हमारे पास चावल हो गए, इसमें जो माइक्रो न्यूट्रिएंट्स होते हैं, जैसे आयरन हो गया, विटामिन्स हो गया, मिनरल्स हो गया, समझ रहे हो ना, बहुत सारे जो आयरन्स होते हैं उसकी कमी होती है इसमें। तो हम लोग क्या करते हैं, इस चावल में ऊपर से हम मिलाते हैं, ठीक है, तो उसको क्या बोलते हैं, फोर्टिफिकेशन बोलते हैं। क्लियर हो गया कि फोर्टिफिकेशन का प्रोसेस मतलब क्या है? मतलब कोई भी खाद, कोई भी फूड जिसमें न्यूट्रिएंट्स की कमी हो, उसमें हम ऊपर से मिलाते हैं, ठीक है ना, उस फूड में न्यूट्रिएंट्स, उसको क्या बोलते हैं, फोर्टिफिकेशन बोलते हैं। अब ये करते करते कैसे हैं, ये देखो आप करते कैसे हैं। अब देखो क्या है कि अब देखो चावल लेते हैं, हमें चावल का करना है, जो प्रधानमंत्री हमारे क्या बोले हैं 2024 तक हम चावल का कर देंगे। तो सपोज करो कि हम चावल ले लिए, अब चावल को क्या करेंगे ना, पीसेंगे उसे, जैसे गेहूं से पीस के आटा बनाते हैं ना, उसी चावल का आटा बनाएंगे, हम इसमें पीस दिए, ठीक है, चावल पिसा गया। अब चावल को पिसा हुआ चावल को उसमें <coughs> मिनरल्स, विटामिन जो जो हमें मिलाना है उसको हम ऐड कर दिए। अब ऐड करके दोनों को पूरा मिक्स कर दिए, ठीक है। तो पिसा हुआ चावल ले लिए, मिनरल्स विटामिन्स ले लिए, दोनों को ऐड कर दिए। ऐड करके एक मशीन के थ्रू, मशीन के थ्रू हम छोटे-छोटे चावल बना दिए। देख रहे हो चावल, ये छोटे-छोटे चावल किसके थ्रू बना है, मशीन के थ्रू बना है, जिसमें क्या है कि नॉर्मल चावल भी है और न्यूट्रिएंट्स भी है। तब सोचो अब जब हम मशीन के थ्रू बना रहे हैं तो यहाँ पर एक भी फायदा हो सकता है ना, एक और फायदा हो सकता है कि फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्री का डिमांड इंडिया में बढ़ जाएगा। फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्री का डिमांड इंडिया में बढ़ जाएगा, जिससे क्या होगा, हमारा एम्प्लॉयमेंट जनरेट भी होगा। अब ये चावल हम बना दिए, आटा, चावल को पीस दिए, आटा बना दिए, चावल का आटा, उसमें विटामिन मिनरल्स लेके मिला दिए। अब मिला के मशीन के थ्रू छोटे-छोटे चावल के दाने हम बना दिए। अब इस चावल के दाने को नॉर्मल जो चावल है, नॉर्मल जो चावल है उसके साथ हम मिला देंगे, ठीक है ना। कुछ रेशियो होता है कि मतलब एक केजी चावल में, नॉर्मल चावल में हमको कितना मिलाना है, वो एक रेशियो होता है, उसके थ्रू हम मिला देंगे, ठीक है। तो इसको हम क्या बोल देंगे, फोर्टिफाइड राइस, और इसको हम क्या बोल देंगे, मार्केट में इसको हम बेच देंगे। तो इससे क्या होगा कि जो फूड में माइक्रो न्यूट्रिएंट्स, माइक्रो न्यूट्रिएंट्स जैसे मिनरल्स, विटामिन, ये सब की कमी रहेगी, वो हमें मिल जाएगा आराम से, ठीक है। यहाँ तक क्लियर हो गया, डेफिनेशन कैसे करते हैं वो क्लियर हो गया। अब सेकंड देखो दोस्तों, करने की क्या जरूरत पड़ी है, क्यों कर रहे हैं हम, ठीक है। तो देखो हमारे जो कंट्री है उसमें high level of malnutrition है, किसमें, औरत और बच्चों में। औरत और बच्चे देखोगे हमारे कंट्री में तो वो बहुत ही कुपोषण का शिकार होते हैं, ठीक है। इसलिए अब देखोगे कि कोई प्रेग्नेंट वुमेन होती है ना, औरतें होती हैं प्रेग्नेंट, उसको डॉक्टर हमेशा आयरन की गोली देगा ही देगा।
फूड मिनिस्ट्री के अकॉर्डिंग क्या है ना कि हर दूसरी औरत, हर दूसरी औरत और हर तीसरा बच्चा वो क्या है, वो एनीमिया से जूझ रहा है। जो आयरन की कमी के कारण जो बीमारी होती है एनीमिया, उससे जूझ रहा है कि बच्चे के हाइट छोटे हो गए, जिस तरह से ग्रोथ होना चाहिए था वो ग्रोथ नहीं हो रहा है, ग्रोथ स्टंटेड हो जा रहा है, समझ रहे हो? तो अकॉर्डिंग टू फूड मिनिस्ट्री ये सब लिखना है कि क्यों जरूरत पड़ा हमें, ठीक है। अगर एक और है कि ग्लोबल हंगर इंडेक्स आता है, हर साल रिलीज होता है ग्लोबल हंगर इंडेक्स। इसमें क्या होता है कि किस कंट्री में कितना हंगर है, भूख है, भूखमरी है, लोग भूखी, भूख से परेशान है, उनको खाना नहीं मिल रहा है। उसमें इंडिया का रैंक है चौरानवे आउट ऑफ 107। तो that is very huge concern for us, ठीक है ना। इसीलिए इस सब कारण की वजह से हमें फोर्टिफिकेशन करना बहुत जरूरी है। राइस में मिनरल्स विटामिन्स मिलाना बहुत जरूरी है, क्योंकि अगर मिनरल्स विटामिन्स नहीं मिलेगा तो हमारे डाइट में प्रॉपर तरीके से मिलेगा नहीं और हम लोग क्या रह जाएंगे, कुपोषण। देखो अब कुपोषण क्या है ना कि एक, अगर एक औरत कुपोषण की शिकार हो जाती है तो उसके बच्चे भी कुपोषण के शिकार, शिकार हो जाएंगे, उसके चाइल्ड भी कुपोषण के शिकार हो जाएंगे, मेल न्यूट्रिशन के शिकार हो जाएंगे। अब क्या है कि इनका ब्रेन जो है सही से, इनका जो बॉडी है, ब्रेन है, सही से एफिशिएंट वर्क नहीं कर पाएगा, तो आगे चलकर जो ह्यूमन रिसोर्स जो होता है जो अच्छे से डेवलप नहीं हो पाएगा। तो क्या है ना कि एक के कुपोषण के शिकार के कारण हम अगला जनरेशन जो है ना हमारा खराब होते चला जाएगा और वो हमारे इकोनॉमिक पर कहीं ना कहीं से वो इफेक्ट पड़ेगा। तो ये जरूरत है, ठीक है। अब देखो कि फूड मिनिस्ट्री के डाटा है, फूड मिनिस्ट्री के डाटा के अकॉर्डिंग सात ऐसे कंट्री है जो मैंडेटरी कर दिए हैं कि भाई हमारे कंट्री में जो चावल मिलेगा ना उसमें विटामिन मिनरल्स डालना मैंडेटरी है, मतलब राइस फोर्टिफिकेशन करना मैंडेटरी है। जैसे क्या क्या है, यूएसए है, पनामा है, कोस्टा रिका है, निकारगु, निकारगुआ है, पापा न्यू गिनी है, फिलीपींस है, सोलोमन आइलैंड्स है। तो हमारा देश भी चाहता है कि हम भी ये सब जो कुपोषण के शिकार से हम ऊपर उठे और 2024 तक जितने भी चावल जो बट रहे हैं उसमें क्या करें, हम फोर्टिफाई करके दे दे, ठीक है। अब देखो इसका पॉजिटिव एस्पेक्ट क्या होता है। हमने क्या पढ़ा, डेफिनेशन पढ़ लिया, कैसे करते हैं वो पढ़ लिया, क्यों करते हैं, क्यों जरूरत है वो भी पढ़ लिया। अब इसका फायदा क्या हो सकता है? सबसे बड़ा फायदा है हेल्थ। आपको पता है कि जो हेल्थ है, जो <clears throat> generally हम क्या बोलते हैं कि इंडिया को विकास करना है तो हमें दो चीज पर ध्यान देना पड़ेगा, हेल्थ और एजुकेशन, जिससे क्या होगा कि ह्यूमन रिसोर्स डेवलप होगा और हमारे कंट्री को डेवलप करेगा। तो इस जो अभी जो सिचुएशन देख रहे हो जिसमें हमारे हर दूसरी औरत, हर तीसरा बच्चा माल न्यूट्रिशन कुपोषण का शिकार है, तो उसको ठीक करने के लिए हम क्या करेंगे, उसको फोर्टिफाइड अच्छे से डाइट देना पड़ेगा। इससे क्या होगा कि हेल्थ सही होगा, ठीक है। तो क्या है कि हम जो माइक्रो न्यूट्रिएंट्स हैं, विटामिन मिनरल्स हैं, वो सब दे के हम हेल्थ पर हम बहुत ही जो बर्डन हमारे सरकार पर बना हुआ है उसको हम कवर कर सकते हैं। सेकेंड फायदा है टेस्ट। लोग बोलते हैं कि अरे यार ये बाहर फोर्टिफाइड आर्टिफिशियल चावल एक तरह से हो जाएगा ना, नेचुरल तो है नहीं कि नेचुरल तो उसमें मिनरल्स विटामिन तो आ नहीं रहा है, ऊपर से मिलाया गया है, तो हो सकता है कि इसका टेस्ट ही हमें ना लगे, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है। आपके टेस्ट में, खाने के स्वाद में कोई बदलाव नहीं होगा, ठीक है। नेक्स्ट देखो, न्यूट्रिशन सबसे बड़ा रोल प्ले करता है कोई भी बॉडी के इफिशियंट, बॉडी को काम करने का तरीका, बॉडी का वर्क, बीमारी से बचने के लिए, समझ रहे हो ना, आपको प्रॉपर न्यूट्रिएंट्स लेना पड़ना, लेना चाहिए, बहुत ही जरूरत है। अगर सपोज करो आप स्टूडेंट हो, विद्यार्थी हो, सही से डाइट नहीं ले रहे हो, खाना खा रहे हो लेकिन उसमें डाइट की कमी है, विटामिन मिनरल्स की कमी है, तो क्या होता है, आपका इफिशियंट माइंड इफिशियंट नहीं, इफिशियंट से वर्क नहीं कर पाएगा। आप पढ़ोगे पांच घंटा लेकिन वो एक घंटे के बराबर होगा। आप देखे होगे कोरोना में दोस्तों, कोरोना में क्या हुआ था, कोरोना में हुआ था कि इसका ए, क्या बोलते हैं, विटामिन्स का, मिनरल्स का, खासकर विटामिन डी का, इस सब का टेबलेट है ना, का डिमांड इतना बढ़ गया था कि <coughs> मार्केट में सप्लाई घट गया था, समझ रहे हो, विटामिन सी, खासकर विटामिन सी का। क्यों? क्योंकि न्यूट्रिएंट्स जो होता है ना, वो बीमारी को फाइट करता है, बीमारी से लड़ने में मदद करता है, ठीक है। वो हम साइंस का जब क्लास लेंगे जिसमें हम ब्लड के, ब्लड में पढ़ेंगे W B C, R B C, platelets, इसके बारे में हम डिटेल में पढ़ेंगे बाद में। तो ये सब क्या करता है ना, बीमारी से लड़ने में हेल्प करता है। तो डिमांड क्यों बढ़ा कोरोना के समय में? सोचने वाली बात है कि कोरोना के समय में डिमांड क्यों बढ़ा। कहीं ना कहीं हमारे शरीर में वो vitamin, minerals, vitamin D, vitamin C, ये सब की कमी होगी तभी ना। तो क्या है कि इससे न्यूट्रिशन जो है ना, प्रॉपर न्यूट्रिशन मिलेगा और ये सब आगे काफी हेल्प करेगा, काफी इफिशियंट तरीके से हमारे बॉडी को हेल्प करेगा, ठीक है। और अगर खुदा ना खास्ता अगर इन फ्यूचर अगर कोई ऐसा महामारी आ गया या कोरोना तो भी ठीक हुआ नहीं है, थर्ड वेव आ गया, तो हम लोग अपने आप को बचा सकते हैं, ठीक है। इसलिए न्यूट्रिएंट्स लेना बहुत जरूरी होता है। सबसे और एक और है, इसका फायदा है कि सब सोच रहे होंगे कि यार यार हम फोर्टिफाई करेंगे तो बहुत ही महंगा हो जाएगा, कुछ नहीं होगा। जितना जो प्राइस है, अगर सपोज करो कि सौ रुपया लग रहा है हमको चावल में, तो उसका एक परसेंट या दो परसेंट इफाजा होगा। मतलब जो प्राइस है ना उसका एक दो परसेंट ही इंक्रीज होगा प्राइस, तो गवर्नमेंट पर जो बोझ है ना वो ना के बराबर होगा, समझ रहे हो ना। तो ये मत सोचना कि इकोनॉमिक पर बर्डन हो जाएगा, गवर्नमेंट पर बर्डन हो जाएगा, गवर्नमेंट पर इसका बर्डन नहीं होने वाला है। इसका हिंदी पीडीएफ चाहिए और अंग्रेजी पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम ज्वाइन करें, डिस्क्रिप्शन में वहां आपको मिलेगा, ठीक है। अब देखो अब क्या है, सोसाइटी।
आपको पता होगा कि खाना जो है राइट टू फ़ूड एक एक्ट पढ़े होंगे फ़ूड सिक्योरिटी एक्ट जो BPSC में चौसठवां में क्वेश्चन आ गया था <coughs> फ़ूड सिक्योरिटी पर। फ़ूड सिक्योरिटी एक्ट 2013 में पास किया गया था। उसमें क्या है ना कि सबको हक है कि खाना मिले राइट टू फ़ूड और राइट टू फ़ूड जो भी है ना, वो हमारा मौलिक अधिकार है। हमारा जो राइट टू लाइफ है आर्टिकल 21 ये सब आप कोट कर सकते हो। जो हमारा मौलिक अधिकार है, अनुच्छेद आर्टिकल 21 में क्या है? राइट टू लाइफ अब राइट टू लाइफ कैसे हो सकता है? जीने का जीने का अधिकार कैसे हो सकता है? जब हमें अच्छे खाना मिले, अच्छे डाइट मिले। तो अगर हमें डाइट नहीं मिल रहा है तो हमारा मौलिक अधिकार कहीं ना कहीं खत्म हो रहा है। हम इंडिया भूखमरी से अपने आप को आज़ाद नहीं कर पा रहा है। तो अगर हम क्या करेंगे कि अगर हम फोर्टिफाई करके चावल में मिनरल्स विटामिन ऊपर से मिला के देंगे तो क्या होगा कि सबका, सब सब जो गरीब है बिलो पॉवर्टी लाइन के पीपल है मिडिल क्लास है, जो सही से अपने आप को अपने से डाइट मेंटेन नहीं कर पाते हैं, उनको क्या होगा कि सेफ़ एंड न्यूट्रिशियस फ़ूड मिलेगा, ठीक है ना? और हो सकता है कि जो हैंगर का, जो हंगर का, जो भुखमरी का जो रैंकिंग था चौरानवे है, हो सकता है हम आगे बढ़ जाए। तो सोसाइटी लेवल पर भी देखा जाए ना तो काफ़ी हेल्प करेगा। तो these are the positive aspect अब देखो नेगेटिव एस्पेक्ट क्या है। अब देखो क्या है कि एक नॉर्मल हम, पहला है कि बोला जाता है कि ये अगेंस्ट नेचर के अगेंस्ट है। अब भाई नेचर के अगेंस्ट कैसे है? पहला पॉइंट क्या है कि this is against the nature कैसे है? अब देखो क्या है कि एक हम खेत में उपज कर रहे हैं, फ़सल उगा रहे हैं और उसको खा रहे हैं। तो फ़सल हम उगाते हैं तो सॉइल्स जो होता है, वहाँ का मिट्टी होता है, उससे बहुत सारे मिनरल्स विटामिन वो फ़सल में आता है। तो वो नेचुरली हो गया, वो नेचर हमें दे रहा है, हम ले रहे हैं। लेकिन कुछ वजह से जो सॉइल्स हैं, जो मिट्टी है, उसका जो फर्टिलिटी है, वो सब खत्म हो चुका है, जिसके कारण ये हमें मिल नहीं पाता है। जो मिनरल्स विटामिन मिलना चाहिए, वो हमें मिल नहीं पाता है। तो हम लोगों को ऊपर से डालना होता है। तो बोला जा रहा है कि जो नेचर नेचर से मिल रहा है और जो एक आर्टिफिशियल है, दोनों में बहुत ही डिफरेंस है, स्वाभाविक डिफरेंस है। हो सकता है कि हमारा जो बॉडी है आर्टिफिशियल वाला ज़्यादा एब्जॉर्ब ना करे, नेचर से जो मिल रहा है वो सौ परसेंट एब्जॉर्ब कर रहा है, हो सकता है आर्टिफिशियल वाला हमारा चालीस परसेंट ही एब्जॉर्ब करे, तो एक कंसर्न है, ठीक है ना, एक कंसर्न है। सेकंड क्या होता है कि बायो अवेलेबिलिटी। अब देखो, अब लेस बोला जा रहा है कि लेस बायो अवेलेबल अवेलेबल है, ठीक है ना। अब मतलब क्या है कि हम न्यूट्रिएंट्स लेते हैं और जो खाना खाते हैं उसके कारण हमको कुछ न्यूट्रिएंट्स मिलता है, ठीक है, और हमारे बॉडी जो है ना उस कुछ प्रोपोर्शन में उसको एब्जॉर्ब करता है। तो क्या है कि बोला जा रहा है कि ये जो सप्लीमेंट्स हैं, ऊपर से हम सप्लीमेंट्स दे रहे हैं फूड्स में, वो क्या है ना कि वो लेस एब्जॉर्ब करेगा। जो हमारे बॉडी जिस तरह से एब्जॉर्वेशन होता है, जो एक प्रोपोर्शन में ऑब्जर्व करता है ना, वो लेस करेगा। जैसे होता है ना कि जिम, सब शौक है जिम जाने का, तो बोला जाता है ना सब प्रोटीन पाउडर पीता है, तो सब बोलता है ना कि अरे भाई प्रोटीन पाउडर मत पी, प्रोटीन ही लेना है तो खाने से लेना, ऊपर से क्यों ले रहा है? हाँ, आर्टिफिशियल लेने से थोड़ी होगा। बॉडी ज्यादा रिएक्ट कब करता है, जब हम एक नेचुरल लेते हैं, ठीक है ना। तो बायो अवेलेबिलिटी में क्या है ना, उस मतलब यही होता है कि जो एब्जॉर्वेशन का जो, जो जिस तरह से बॉडी हमारा एब्जॉर्ब करता है न्यूट्रिएंट, वो क्या हो जाएगा, वो कम होगा, लेस बायो अवेलेबल होगा, ठीक है। नेक्स्ट देखो, बोला जाता है कि चलो आप माइक्रो न्यूट्रिएंट्स दे दिए, विटामिन मिनरल्स दे दिए, साथ में इम्यून बूस्टिंग सब्सटेंस भी दे दो। इतने सारे महामारी फैल रहे हैं, जब हम विटामिन मिनरल्स मिला सकते हैं चावल में, तो जिससे हमारा immune boosting, immune immunity system क्या होता है ना कि सपोज कर लो कि कोई बाहर से बीमारी आ रहा है, तो हमारा बॉडी है ना उससे लड़ता है, ठीक है, और लड़ के बीमारी को मार देता है और बीमारी हमें होता नहीं है, ठीक है ना। तो उसको बोलते हैं इम्यून सिस्टम, ठीक है ना। जो जिसका इम्यूनिटी कमजोर होता है ना उसको बीमारी हो जाता है। अब देखो अब क्या है, कोरोना इंडिया में बहुत बंदे को हुआ है, लेकिन कुछ ठीक हो गए और कुछ मर गए। जो ठीक हुए उनका इम्यून सिस्टम फाइट कर गया, लड़ के कोरोना को खत्म कर दिया, स्ट्रांग था इम्यून सिस्टम। और अभी भी देखे होंगे कोरोना में खासकर काढ़ा जो होता है, खास उसका डिमांड बढ़ गया है, काढ़ा बनाओ पियो, क्यों? क्योंकि हमारा इम्यूनिटी स्ट्रॉन्ग करना है। तो ये भी एक इशू है कि भाई आप इम्यून सिस्टम बूस्टिंग सब्सटेंस भी उसमें डाल दे तो इससे और फायदा हो सकता है। एक कहावत देखो, अब इंडिया में एक और सोच है ना कि ओवर न्यूट्रिशन, जब लोगों को पता लगेगा ना, इंडिया में अशिक्षित लोग ज्यादा हैं, लोगों को पता लगेगा कि अरे भाई इसमें ऊपर से मिलाया गया है विटामिन और मिनरल्स जो हमारे बॉडी को अच्छा, मतलब बॉडी का जो न्यूट्रिएंट्स है उसको हेल्प करेगा, कुपोषण को खत्म करेगा। तो लोग का क्या थिंकिंग है ना कि हम ज्यादा आज से ज्यादा खाना स्टार्ट करेंगे, क्योंकि जितना ज्यादा खाएंगे ना उतना ज्यादा मिनरल्स विटामिन हमारे बॉडी में आएगा। ये जनरल थिंकिंग है। इसका एग्जाम्पल लेना चाहोगे दोस्तों तो खाद जो होता है, फर्टिलाइजर्स जो हम लोग खेत में डालते हैं, NPK, nitrogen phosphorus and potassium, इसका रेशियो होता है, ठीक है ना, one is to two is to four का रेशियो होता है। लेकिन क्या है ना कि लोग सोचते हैं ना कि हम ज्यादा खाद डालेंगे ना, खेत में ज्यादा से ज्यादा खाद डालेंगे तो उपज ज्यादा होगा, लेकिन वही क्या हो जाता है कि ज्यादा खाद डालने से सॉइल जो मिट्टी है उसका उपज कम हो जाता है और यही न्यूट्रिशन की कमी हो जाती है।
तो ऐसा माना जा रहा है कि जैसे ही आएगा मार्केट में लोग सब खाना स्टार्ट कर देंगे, अरे दिन रात चावल खाओ, रोटी वोटी तो छोड़ दो, चावल ही खाओ, क्योंकि विटामिन मिनरल्स मिलेगा। उससे क्या होता है ना कि उसका इफेक्ट गलत पड़ जाएगा, नेगेटिव इफेक्ट पड़ जाएगा। हो सकता है कि कुछ बंदे मेडिकेशन होंगे, दवा पर जिंदा होंगे। आजकल तो गैस का बीमारी, बीपी का बीमारी, ये तो, तो कॉमन हो गया है, डायबिटीज का बीमारी, ठीक है ना। तो इस सब पर इफेक्ट हो सकता है। हो सकता है कि आपका ट्रीटमेंट जो ले रहे हैं वो फेल कर जाए, हो सकता है कि आपका मोर्टेलिटी रिस्क जो मरने का जो चांसेज है वो बढ़ जाए ओवर न्यूट्रिशन के कारण। तो ये भी एक एस्पेक्ट है, ठीक है। अब गवर्नमेंट का प्लान क्या है, तो गवर्नमेंट का प्लान क्या है ना कि दोस्तों कि 2024, ये डेट याद रखिएगा, 2024 तक जितने भी राशन शॉप है, जहां जिसको पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन शॉप बोलते हैं, जहां पर हम चावल देते हैं गरीबों को, या मिड डे मील है, मिड डे मील में बच्चों को हम स्कूल में खाना खिलाते हैं फ्री में, ठीक है, या बहुत सारे स्कीम है जिसके थ्रू हम खाना देते हैं, राइस देते हैं, सबको फोर्टिफाई कर दिया जाएगा, सबके अंदर विटामिन्स मिनरल्स मिला दिया जाएगा। कब तक? 2024 तक, कि कोई भी कुपोषण का शिकार ना रहे, ठीक है। अब देखो, अब कारण क्यों है, अब ये डाटा को आप ध्यान रखना है। According to national family health survey report, national जो रिपोर्ट है नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे का, वो बोलता है ना कि इंडिया जो है ना पूरे वर्ल्ड में इंडिया एक, India has a largest burden of iron deficiency. मतलब इंडिया के 59% बच्चे, मान के चलो 60% जो बच्चे हैं और 50% प्रेग्नेंट <coughs> औरतें हैं जिसमें आयरन की कमी है। और आयरन की कमी से क्या होता है हमें बीमारी, एनीमिया होता है, ठीक है। पीटी पर्पस के लिए भी इसको याद रख लीजिएगा। और जितना भी जो बीमारी है, बीमारी का 15% बीमारी इसी के कारण होता है, कुपोषण के कारण, मेल न्यूट्रिशन के कारण। तो देखो अगर इतना बर्डन है हमारे कंट्री में तो कितना अच्छा रोल प्ले करेगा फोर्टिफिकेशन ऑफ फूड, ठीक है ना। आज हम चावल का कर रहे हैं, कल हम गेहूं का कर देंगे, उसके आगे मकई का कर देंगे, ऐसे <coughs> कर देंगे, ठीक है ना। ये सब क्या है ना कि आप एक पढ़े होगे साइंस एंड टेक का कंसेप्ट, ये सब पूरा साइंस एंड टेक्नोलॉजी का कमाल है। बायोटेक्नोलॉजी पढ़ोगे जो आपके सिलेबस में है, जी एस टू में है, तो ये सब इसी में पढ़ना है हमें, किस किस तरह से फोर्टिफिकेशन करते हैं, किस तरह से क्या करते हैं, सब इसमें हमें पढ़ना है। लास्ट में क्या है ना दोस्तों कि निष्कर्ष, कंक्लूजन इसका क्या होगा। देखो अब क्या है, फोर्टिफिकेशन बहुत ही अच्छा इनिशिएटिव है जिससे हम क्या कर सकते हैं, माल न्यूट्रिशन को, माल न्यूट्रिशन कुपोषण को कम कर सकते हैं। और फोर्टिफिकेशन करने के लिए चावल बनाना पड़ेगा, जो आपको बताया था हम कैसे बनाते हैं, तो आप तो नॉर्मल घर पर बैठ के बना नहीं सकते ना, उसके लिए मशीन की जरूरत होती है, जिससे क्या होगा कि फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्री बैठेगा। इसको आप पॉजिटिव पॉइंट में भी लिख सकते हो। फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्री बैठेगा तो क्या होगा, इससे क्या होगा कि हमें जॉब प्रोवाइड सॉरी एम्प्लॉयमेंट बढ़ेगा, जॉब मिलेगी बच्चों को, जो हमारे जो यूथ है उनको जॉब मिलेगी, ठीक है। और एक गवर्नमेंट का बहुत ही अच्छा स्टेप है, ठीक है ना। तो I hope ये आपको फोर्टिफिकेशन वाला पूरा कंसेप्ट सही हो गया। हम लोग अब क्या करेंगे कि जो भी लाएंगे, जो भी अब अब से Current Affairs आएगा, उसको हम लोग मेंस के लेवल से पढ़ेंगे कि क्या है, कैसे है, पॉजिटिव नेगेटिव कंक्लूजन क्या है, जिसके थ्रू क्या होगा कि आपका, आपका क्लियर भी हो जाए टॉपिक और साथ ही साथ आप नोट्स भी बना लें और आपका एग्जाम में भी हेल्प करे। तो ओके दोस्तों, इस चैनल को देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक जरूर कीजिएगा, कमेंट जरूर कीजिएगा और अपने दोस्तों को जरूर शेयर कीजिएगा। फिर मिलते हैं नए वीडियो में। Thank you so much.